ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। आज जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, अपना ही एक्सपीरियंस कर रही हूँ कि जब हम कोई प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, जब हमारी ज़िंदगी में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है तो क्या हमें दूसरे पे डिपेंड होना चाहिए, दूसरे के भरोसे रहना चाहिए, दूसरे से उम्मीद करनी चाहिए या अपनी बुद्धि का अपना जो बन पड़े अपने अपने पे भरोसा करके, खुद पे भरोसा करके उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करनी चाहिए। तो मेरे से जो गलती हुआ है या कहिए जब जो मैं दूसरे से ज़्यादा उम्मीद कर ली, दूसरे मीन्स अपनों से ही उम्मीद कर ली, वो मुझे नहीं करना चाहिए। जैसे कि आप लोग को पता है कि मेरे हस्बैंड का काफ़ी दिनों से तबीयत ख़राब है और अब ऐसा वक्त आ गया है कि क्या बोलूँ, मैं हॉस्पिटल से वापस आई हूँ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। सोचिए जो कई सालों पहले ऑपरेशन होना था, 2018 में ऑपरेशन होना था, वो आज 2024 में आ गया। और जितना ही मैं जल्दी चाह रही थी, मतलब आज मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है कि जितना ही मैं भविष्य के बारे में जानती थी कि बुरा होने वाला है, आखिर वो दिन आ गया। लेकिन सही बोलूँ, मेरे हस्बैंड नहीं बात माने और मैं बहुत से प्रूफ आप लोग के साथ दूँगी, बहुत से ज़्यादा प्रूफ मैं शेयर करूँगी आप लोग के साथ कि सच में कोई उंगली पे नचाता है। और ये सब मैं एक दो स्टोरी से नहीं, अगर मुझे मौका मिला, अगर भगवान ने मुझे मौका दिया तो मैं अपनी गलती का एक्सपीरियंस या कहिए हमारे साथ जो गलत हो रहा है वो सब मैं अब आप लोग को खुलेआम शेयर करूँगी। क्योंकि अब मैं थक गई, ये तो नहीं लाइन में बोलूँगी, मैं थकूँगी नहीं जब तक आ, मतलब मेरे हस्बैंड के शरीर में जान है, मैं तब तक इस लड़ाई को लड़ती रहूँगी। बस प्रॉब्लम ये है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और जब इलाज होना था और इलाज क्यों नहीं हो रहा है, हस्बैंड की तरफ से तो हो ही रहा है गलती, बाकी और भी कुछ वजह है जिसकी वजह से ऑपरेट नहीं हो पा रही है। तो आखिर ये क्यों हो रहा है वो सारा कुछ मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। आज जब मैं निराश होके ऑपरेशन एडमिट होना था और नहीं हुआ, वो क्यों नहीं हुआ वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और आने के साथ तो देखिए हॉस्पिटल में भी मुझे बहुत गुस्सा आया, बहुत गुस्सा आया हस्बैंड पे कि वो अपनी मनमानी बहुत महीनों से कर रहे हैं, बहुत सालों से कर रहे हैं, जान से वो खेल रहे हैं।
या अगर कोई सच में उनको नचा रहा है, वो दूसरे के इशारे पे नाच रहे हैं और वो अपनी ज़िंदगी को मतलब बलि चढ़ा रहे हैं एक तरह से कह लीजिए। उनको समझ ही नहीं है कि कौन सही है, कौन गलत है, कौन उनका भला चाह रहा है, कौन उनका बुरा चाह रहा है। सच बोलूँ, जो सबसे बुरा उनका चाह रहा है वो आँख में पट्टी बांधा हुआ है और उसके इशारे पे ही वो अपना ज़िंदगी चला रहे हैं। और जो उनका भला करना चाह रहा है, जो उनके ज़िंदगी के बारे में सोच रहा है मतलब उनका, उसका वो कहना नहीं माने। और ख़ासकर सही बोलूँ, और वाइफ होती होगी जो भाई हस्बैंड को कुछ भी हो जाए क्या फ़र्क पड़ता है। सही बोलूँ, किसी के जाने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। मैं कई वीडियो भी बनाई हूँ, लेकिन भगवान ने मुझे वो मौका दिया है कि कई हस्बैंड ऐसे भी होते हैं ना, या वाइफ जो अचानक चले जाते हैं, घर से गए काम पे और काम से वापस ही नहीं आए। तो लेकिन भगवान ने अगर मुझे मौका दिया, मैं हस्बैंड से यही कहती हूँ कि अगर अचानक आप चले जाते तो मुझे इतना दुख नहीं होता, लेकिन आ, मैं ये भविष्य जानती थी आपका, बहुत सालों से मैं आपको कह रही हूँ कि आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे, फंस जाएंगे, और आज आप बुरी तरह से फंस गए हैं, फिर भी मेरा कहना नहीं मान रहे हैं। तो आ, मतलब कुछ तो अब करना पड़ेगा। सही बोलूँ तो अब ऐसी नौबत आ गई है कि अब शायद इलाज की भी नौबत ना आए, मतलब इलाज भी हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, उससे पहले ही हस्बैंड की सांस मतलब छूट जाएगी, चली जाएगी, या वो मतलब इलाज की इलाज करवा पाएंगे। मैं बहुत ज़्यादा मतलब परेशान हूँ कि वो क्यों नहीं समझ रहे हैं इस बात को। और ये सब हो रहा है कि सच में वो किसी के कहने से चल रहे हैं, मतलब वो इंसान है, वो अपने फ़ायदे के लिए कुछ भी करवा रहा है। अब तो देखिए कहना मानना ही पड़ेगा। और एक साल से, वैसे तो मुझे बहुत सालों से नाम बता के रखे हुए हैं, लेकिन मैं यकीन नहीं करती थी कि कोई दुनिया में आज की डेट में इतना सेल्फिश हो सकता है क्या। मतलब मैं बिल्कुल अपना समझती थी और मैं सोचती थी कि ऐसा हो ही नहीं सकता है, और आंख बंद करके भरोसा मैं करती थी जिसका पंडित जी लोग नाम लेते थे। और मेरे हस्बैंड के सामने भी नाम लिए हैं, मैं झूठ क्यों बोलूं, लेकिन हस्बैंड ना हस्बैंड को यकीन होता है कि हमारे परिवार का बर्बादी का कारण को एक नॉर्मल इंसान हो सकता है, अपने फ़ायदे के लिए कोई इतना नीचे गिर सकता है। और ये सब मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं हाँ, पहले तो हस्बैंड को गुस्सा की, उसके बाद घर थोड़ा मन शांत करके जब मैं पंडित जी को फ़ोन मिलाई, जिनसे मैं जुड़ी हूँ, दो तीन पंडित जी हैं, मैं सबको बारी बारी फ़ोन मिलाई, सबने मुझे यही छुटते ही बोला कि हम तो कब से कह रहे हैं कि आपके हस्बैंड का इलाज या बीमारी इतनी आसानी से नहीं ठीक होगा।
मतलब एक साल पहले भी उन्होंने बोल दिया था कि आपके हस्बैंड को कुछ प्रॉब्लम है, जबकि मेरे हस्बैंड इलाज के लिए जाते भी नहीं थे, तभी उन्होंने बोल दिया था और बोला था इतना आसानी से भले ही आपका जान पहचान है या भले ही आप जल्दी एम्स में करवा लेंगे या प्राइवेट में आपको पैसे की प्रॉब्लम नहीं है, आप वो भी करा लें, लेकिन फिर भी आपको हस्बैंड के इलाज में अड़चन आएगी। आज आज जो मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ, बना रही हूँ, सच में मैं, आप लोग भी मुझे बताइएगा कि सच में ऐसा होता, क्योंकि एक एक क्लियर हो रखा है। मुझे बहुत पहले से भविष्यवाणी किए हुए थे कि आपके हस्बैंड के साथ ऐसा होगा और मतलब कुछ ना कुछ बाधाएँ आती रहेगी और आप सक्सेस होना आपके लिए बहुत मुश्किल है। और सही बोलूँ, जिस कगार पे आ गए हैं, पंडित जी लोग जो भी बोल रहे थे बिल्कुल सही बोल रहे थे। मैं हार गई। मैं बताई थी ना कि कुछ पंडित जी ने मेरे घर वाले पे, ससुराल वाले पे आरोप लगाए थे कि वो लोग नहीं चाहते हैं कि आपका घर आबाद हो, वो नहीं चाहते हैं कि आ, मतलब आप और आपके हस्बैंड साथ में रहे। और इतना जेलियस है, इतना मतलब आप आपको बर्बाद देखना चाहते हैं कि उसमें अगर आपके हस्बैंड को मौत भी हो जाएगी ना, तो सही बोलूँ आपके ससुराल वाले को फ़र्क नहीं पड़ेगा। इतना मतलब आपसे नफ़रत करते हैं। लेकिन मैं यकीन नहीं की थी, मैं बोली नहीं, लोग कहते हैं ना अगर आप सही हो तो सामने वाला अपने आप सही हो जाएगा। और मैं कई वीडियो बनाई हूँ कि भाई अपनों को अगर कुछ गलती होता है तो लोग कैसे माफ़ करते हैं और क्यों करना चाहिए, मैं कई वीडियो बनाई हूँ। लेकिन आज जो मैं वीडियो बना रही हूँ, सच बोलूँ अब मैं थक गई हूँ सिर्फ हस्बैंड के लिए। मैंने बहुत जॉइंट फैमिली जॉइंट फैमिली, मेरे हस्बैंड बहुत जॉइंट फैमिली जॉइंट फैमिली करते थे और <clears throat> अब मैं थक गई हूँ। अब मैं सच में आज के बाद वीडियो पे या किसी के सामने मैं एक बार भी नहीं बोलूँगी कि मुझे अब ऐसा फैमिली चाहिए। वो मैं अब इसलिए बोल रही हूँ कि आज जब मैं वीडियो बना रही हूँ, आप मेरे दर्द को समझिए आप लोग। ये वीडियो जो मैं बना रही हूँ, आज शायद हम लोग हॉस्पिटल में होते और हॉस्पिटल में या तो ऑपरेशन सक्सेस होता या फिर आज मान लीजिए कुछ भी हो सकता था, या मान लीजिए दो तीन महीने में ऑपरेशन के बाद भी कुछ हो सकता है। डॉक्टर ने ये साफ साफ बोल दिया। और मैं कई वीडियो बना चुकी हूँ, कई वीडियो कई लोगों को बोल दिया, लेकिन सच में कान में रुई डाला हुआ है, मुझे नहीं समझ आ रही। सही बोलूँ, मेरे ससुराल में बहुत कम लोग हैं, एक सास ससुर और देवर और उसकी बीबी।
तो कुल मिला के मैं ये बोल रही हूँ कि सास ससुर भी शायद कठपुतली बने हुए हैं। कोई भी एक दो बेटे के बीच में एक को नहीं चुनेगा, वो भी बड़े बेटे के साथ इतना गलत हो रहा है और वो लोग कान में रुई डाले हुए हैं। मुझे जो लगता है अभी भी, अभी तो खैर मैं एक दो से जो पंडित जी ने पर्दा उठाया है, अब मैं यकीन कर रही हूँ कि हाँ सच में आ, मेरे बर्बादी के ये लोग कारण है। लेकिन सास ससुर पे मुझे अभी भी विश्वास है क्योंकि वो अपने बेटे के लिए इतना नीचे तो नहीं गिर सकते हैं, खासकर उस बेटे के लिए जो सोचिए पैंतालीस साल की उम्र तक में भी पापा पापा करते थे और अभी भी है अटैचमेंट, लेकिन अब मेरे पे ब्लेम लगा जा रहा है कि मतलब जैसे मैं परेशान हूँ कि मेरे हस्बैंड घर में नहीं रहते, काम काम के बहाने बाहर रहते हैं, ऐसे ही मेरे सास ससुर भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं मेरे ऊपर खुलेआम कि उनका बेटा मतलब मेरे हस्बैंड उनसे भी मिलने नहीं जाते हैं, उनसे भी बात नहीं करते हैं, मेरी सासू माँ के हाथ का भी नहीं खाते हैं क्योंकि मैंने सिखाया है। सही बोलूँ ऊपर वाले जानता है, जितना मैंने कोशिश किया कि माँ बेटे को या पूरी फैमिली को एक कर दूँ, मुझे कई लोग कान भरने आए कि भाई <clears throat> ये सब नाटक कर रहे हैं, तुम्हारा पति भी उसमें मिला हुआ है, तुम्हारे मतलब देवर के साथ वो काम करते हैं और अच्छे से रिश्ता है, माँ बाप से भी अच्छे से रिश्ता है, बस तुमको ही धोखा दे रहे हैं, तुम्हारे नज़र में ही मतलब कार यूज़ नहीं करते या जो भी प्रॉपर्टी का हिस्सा है वो तुम्हारे हस्बैंड नहीं लेते हैं क्योंकि तुम्हारे हस्बैंड को पता है कि भाई मेरी बीबी के पास प्रॉपर्टी है और खुशी से वो मतलब माँ बाप का नहीं लेते हैं। बहुत बहुत लोग देखिए मुझे कान भरते थे कि भाई अपने हस्बैंड को समेटो, तुम्हारा हस्बैंड भी बहुत ज़्यादा गलत है कि तुम्हारे सामने मतलब कुछ बोल रहे हैं और भाई के साथ ज़्यादा रिश्ता बना के रखे हैं। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, पंडित जी का यही कहना था कि आप गौर कीजिएगा कि किस किस इंसान को आपके हस्बैंड से मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम है, मतलब किसको आपके हस्बैंड के मरने से फ़ायदा है और किसको मतलब नहीं है, आप आसपास में गौर कीजिएगा। तो मैं बोली मेरे हस्बैंड बिल्कुल एक नॉर्मल इंसान है, मेरे हस्बैंड रहे तो भी नहीं रहे तो भी मुझे तो नहीं लगता है किसी को फ़र्क पड़ेगा। और बात रही भाई का, तो आ, मैंने पंडित जी को बोला आपको पता ही है और आपने भी बोला है कि भाई जो भी है मेरे हस्बैंड के जो भी हिस्से मिलने वाले थे वो सारा कुछ आ, उनके छोटे भाई को मिल जाएगा या मिल गया है, जो कि भगवान जानता है। जब से मेरे हस्बैंड को ही एक्चुअली पता चला था, मैं हस्बैंड को यही याद दिला रही हूँ कि आपने मुझे बोला था कि देखो मेरे पापा ने मेरे भाई के नाम से प्रॉपर्टी लिया हुआ है, बिहार का प्रॉपर्टी, और यहाँ जो भी है मतलब वो जो भी है वो उनके भाई को होना है। और आप मुझे बताइए, कलयुग में जिस भाई को ये पता चल जाएगा कि भाई मेरे माँ बाप ने धोखा दिया है और मेरे भाई के नाम से प्रॉपर्टी लिया जा रहा है, यानी कि अगर जो भी मेरे माँ बाप ने धोखा किया है तो भाई के लिए, मुझे ज़रा एक कोई सैंपल में ला के बताइएगा कि आज के डेट में जिस भाई के बारे में पता चल जाएगा कि वो धोखेबाज है, क्या लाखों कितना भी इनकम होगा, क्या उसके साथ कोई इंसान काम करेगा? मतलब ये क्वेश्चन सही बोलूँ, मैं आँख पे पट्टी बांधी हुई थी पाँच साल से। अब मुझे जब पंडित जी क्लियर कर रहे हैं इस बात को कि आप मुझे बताइए, हमें पता है, जबकि मैंने कुछ नहीं बोला, देखिए पंडित जी से झूठ नहीं बोलूँगी, पंडित जी ने मुझे साफ साफ सब कुछ क्लियर किया कि आपके घर में चल के आ रहा है। और ये सब कुछ उन्होंने मुझे बोला कि जब से आपके देवर का शादी हुआ है तब से आपके घर में प्रॉब्लम चल रही है। आपके कोई रिलेटिव हैं जिनको पता है कि आपके साथ, मतलब जब मेरी शादी हुई थी उसके बाद से ही मेरी जो मदर इन लॉ है वो मेरे साथ क्या-क्या करती थी, और जिसके चक्कर में मतलब मेरी देवरानी के मैके वाले को पता था कि मतलब <clears throat> मेरा ठीक से वहाँ घर में रहना नहीं हो पा रहा है, तो अपनी बेटी, उनकी बेटी ठीक से घर में राज करे और ठीक से रहे, सब सब उसका कहना माने या जो भी हो, तो उन दिनों से ही कुछ ऐसा घर में किया गया है जिससे कि मतलब मेरे जो ससुराल वाले लोग हैं, सास ससुर और यहाँ तक कि मेरे हस्बैंड को भी नचाया जा रहा है। और ये आज मैं झूठ नहीं बोलूँगी, ये मुझे कई सालों पहले कोई रिलेटिव है जो कि मेरे ससुराल वाले के ही रिलेटिव है, मेरे मैके वाले के रिलेटिव नहीं, उन्होंने ही मुझे बहुत पहले, आज मैं खुल के इसलिए बोल रही हूँ कि मेरे हस्बैंड अब बचेंगे कि नहीं बचेंगे कुछ पता नहीं है। तो अब मैं थक गई हूँ, क्योंकि लोग तो कह रहे हैं कि भाई अपने हस्बैंड को समेटो, बाकी भाई जो गलती कर रहा है करने दो, इस घर से निकलो, अपने आप अपना अपना घर आ, समेटो, अपने हस्बैंड को समेटो। लेकिन मुझे सबसे बड़ी दुविधा है कि जो पंडित जी लोग मुझे इस घर से जाने के लिए बोल रहे हैं और मैं कितने सालों से कोशिश कर रही हूँ कि भाई इस घर से चलिए, लेकिन मेरे हस्बैंड ना घर से जा रहे हैं ना काम छोड़ रहे हैं। मैं हस्बैंड को बोलती हूँ कि चलो मेरा कोई राइट नहीं बनता है, उल्टा मुझे तो आप पे दया आ रही है कि जो ज़िंदगी भर आप पापा पापा बोलते रहे और आप माँ बेटे का रिश्ता अच्छा हो तो मैं हमेशा साइड हो के रही, पत्नी का कभी हक नहीं जताई। आप ज़िंदगी भर आप अपने मम्मी पापा को कार लेके जहाँ जाना था, पार्टी सार्टी जहाँ जाना था आप लेके गए, मैंने कभी भी इंटरफेयर नहीं किया।
आज ये सज़ा आपको मिल रही है, सही बोलूँ मुझे दया आ रही है। आज जब से पता चला है कि वो अपने छोटे बेटे को दे रहे हैं, तब से वो आपको छोड़ दिए हैं। तब से अब वो जहाँ घूमने जाए, जो मर्ज़ी करे, हॉस्पिटल जाए, जो भी हो रहा है वो छोटे बेटे के साथ कर रहे हैं। वो मैं भी मानती हूँ, देखिए गुस्सा आता है तो मैं बोलती हूँ कि भाई इतने दिनों से तो आप फैमिली फैमिली के साथ रहे और अब अब आपको मक्खी की तरह निकाल दिया गया है। जहाँ जाना होता है, मैंने सही बोलूँ अभी कहीं कार से सब लोग फैमिली घूमने भी गए, मैंने अचानक हस्बैंड को फ़ोन किया जानबूझ के, मतलब मिर्ची लगाने के लिए मैं पूछूँ, चेक करूँ कहाँ पर है, तो बोले मैं तो ऐसे ही ऑफिस में हूँ। तो मैंने बोला क्यों आप मम्मी पापा के साथ नहीं गए? तो बोले क्यों वो लोग कहाँ गए? मैं बोला मुझे तो नहीं पता, लेकिन हाँ आपके भाई कार लेके जा रहे हैं। कहने का मतलब मैं ये बोल रही हूँ, सच बोली कोई एक गवाह मुझे ला के दे दे, यहाँ तक कि मेरे भाई छोड़िए, भाई ऐसे ही होता है, माँ बाप, मेरे हस्बैंड के माँ बाप अगर किसी एक को गवाह ला के दे दे कि हाँ उनका बेटा ने इतना बड़ा क्राइम किया है या उनकी बड़ी बहू ने ऐसा क्राइम किया है जिसके लिए हमने बेदखल किया है, कोई भी एक बंदा ला दे। और बंदा को छोड़िए, ये सब के लिए मैं पुलिस से भी कंसल्ट कर चुकी हूँ, वकील से भी कर सकती हूँ, सुप्रीम कोर्ट के वकील से भी सब कुछ मैं राय विचार ले चुकी हूँ। मैं बोली ना, मैं कितना वीडियो बनाई, मैं चाहती तो देखिए जैसे मेरा जीना हराम हो के रखा है ना, उससे कहीं ज़्यादा मैं इन लोग का जीना हराम करके रखती। कुछ लोग मुझे अभी भी कहते हैं भाई तुम तुम या तुम अपना पति का तबीयत कितना ख़राब करके रखी हो, और तुम्हारी देवरानी सास तो भाई यहाँ मंगल बाज़ार लगता है, मंगल बाज़ार से भर भर के फल सब्जी ना जाने कितना सामान ले ले के जाता है, और सब खा खा के देखो सबका शरीर कितना अच्छा हो गया है, और तुम दोनों इतना टेंशन में रहती हो। तो मैंने पंडित जी से भी ये बात बोली कि भाई लोग तो कहते हैं कि भैया जो बुरा करता है तो उसके साथ बुरा होता है, तो सही बोलूँ पंडित जी क्या ये चीज़ हमें भी ज्ञान है कि जब आप बुरा करेंगे तुरंत फल नहीं मिलता है, जो आपने कभी पुण्य किया होगा वो चीज़ भी चलता है, और अगर आपने छल कपट करके कुछ ज़्यादा ही आपके हिस्से में प्रॉपर्टी आ गया है तो भाई उसको तो आप ऐश करेंगे ना, जब तक आपके हाथ में पैसे रहेगा तो उसको तो आप ऐश करेंगे ही, और उसको तो आप भाई खुशी के मारे तो आपका शरीर भी ठीक होगा और खुशहाल ज़िंदगी भी जिएंगे, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो इस जन्म में हो सकता है, मैं ये नहीं कह रही हूँ, अगर आपके पास कुछ ज़्यादा ही पैसा आ गया है, प्रॉपर्टी आ गया है, तो उसको यूज़ करके आप इस ज़िंदगी को तो खुशहाल बना सकते हैं। लेकिन मैं बस यही सभी से कहना चाह रही हूँ कि मैं जितना परेशान हूँ, मैं बार बार कह रही हूँ, मैं प्रॉपर्टी के लिए परेशान नहीं हूँ, मुझे बस ये परेशानी है कि मेरे हस्बैंड को भाई कोई क्यों ना चाह रही हो। अगर आपको सास ससुर मिल गया, सारा प्रॉपर्टी मिल गया, पूरी दुनिया समाज मिल गई, तो भाई इससे आपका पेट नहीं भरता क्या? इससे भी तो आपकी आराम से शान से ज़िंदगी जी सकती है, जी सकते हो आराम से। तो भाई कम से कम मेरे हस्बैंड को छोड़ दो। लेकिन इतनी आसानी से देखिए पंडित जी का कहना है इतनी आसानी से कोई नहीं छोड़ेगा, क्योंकि ये बहुत सालों से चल रहा है आपके ससुराल वाले पे, और वो कब तक चलते रहेगा। उपाय पे उपाय तो देखिए कर रहे हैं, मैं भी देखिए कितना पूजा पाठ कर रही हूँ, लेकिन अभी तक वो असर नहीं दिख रहा है। मतलब मैं बहुत लड़ती भी हूँ, एक एक अब सच्चाई जो कि इस टाइम पे नहीं बताना चाहिए, लेकिन जब ऑपरेशन नहीं हो रहा है, जब वो नहीं जा रहे हैं या किसी वजह से नहीं हो रहा है, और जान दिन पर दिन सोचिए मतलब ख़तरे में ही जा रहे हैं। डॉक्टर तो देखिए पहले कुछ ज़्यादा परसेंटेज बोले थे कि चांस है ऑपरेशन का, फिर ठीक हो जाएंगे, लेकिन अब और चांस कम बता रहे हैं। तो आज एक बीबी, सही बोलूँ, बहुत ज़्यादा एक लेडीज़ के नाते मैं भगवान से पूजा कर रही हूँ, मैं बोल रही हूँ भगवान जी से, अगर पंडित जी चाल चल रहे हैं पैसे कमाने के लिए, हमारे फैमिली में दरार दे रहे हैं, तो भाई वो पंडित जी को आप देखिएगा। मैं यही बोलूँगी, मैं किसी के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगी। और अगर मेरे ससुराल वाले खासकर अगर मान लीजिए अपने फ़ायदे के लिए मेरा देवर या देवरानी ये लोग मिल के अगर ये सब कर रहे हैं, तो भाई मैं ऊपर वाले पे छोड़ रही हूँ। और मुझे यकीन नहीं है कि ये लोग, अभी भी मुझे यकीन नहीं है, झूठ नहीं बोलूँगी, मुझे अभी भी यकीन नहीं है। और मैं सोशल मीडिया पे बता नहीं सकती हूँ कि कितना खिलाफ पंडित जी मेरे देवरानी के लिए बोल रहे हैं। मैं स्पष्ट बोल रही हूँ, और ये आज मैं स्पष्ट इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैंने बहुत वीडियो बनाए, मुझे लग रहा था कि भाई जो हुआ सो हुआ, मिट्टी डालो, अब शायद ये रिश्ता, ये परिवार, ये नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन जितनी बातें मेरे सामने अब आई है ना, सच बोल रही हूँ, भगवान के सामने हूँ, इस ज़िंदगी में अब ये परिवार एक नहीं होगा। जितना ही मैं दिल से चाह रही थी कि ये परिवार एक हो जाए, मेरे सास ससुर पता नहीं कितने साल रहेंगे नहीं रहेंगे, कम से कम जब तक मेरे सास ससुर रहे तब तक एक हो जाए ये परिवार। अब मैं ही कह रही हूँ, मैं मंदिर के सामने हूँ, मेरे तरफ से तो देखिए अब एक परसेंट भी नहीं होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं इस परिवार के लिए जादू टोना कराऊंगी। है मेरे पास पंडित जी, बहुत लोग हैं जो कि कह रहे हैं कि जिस तरह से आपके पति या सास ससुर नाच रहे हैं किसी के इशारे, अगर आप चाहते हो तो आपके इशारे भी नाचेंगे, आपका हम गुलाम बना देंगे, देवर को, देवरानी के, सास ससुर के, पति सब आपके आगे पीछे नाचेंगे, जैसे आज आपके देवरानी के नाच रहे हैं। पंडित जी लोग खुल के बोल रहे हैं, कई उदाहरण भी दे रहे हैं कि ऐसा ही आपके साथ भी होगा। लेकिन मैं देखिए भगवान पे भरोसा कर रही हूँ, मैं नीचे वाले पे नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अब पता है ना इतना पैसा भी खर्च करते हैं और क्या और गलत हो जाएगा सर। मैं बोली मुझे किसी के इशारे पर नहीं नाचना है, बस पंडित जी आप एक काम कीजिए, मेरे पति को बस अगर कोई है चुंगल में फंसा रखा है तो बस सही में निकालिए। और मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं इतनी नीचे नहीं गिर सकती हूँ कि मैं किसी के ज़िंदगी बर्बाद करूँ और किसी को गुलाम बनाऊँ। मुझे ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहिए उस दलदल में। आ, मुझे बस इस घर से जाना है, बस हस्बैंड का ठीक से इलाज करवा दीजिए और वो मेरे और बेटी के लिए बस अपना थोड़ा सा मेहनत करें, इस जगह को छोड़ दें। मतलब जितना ही वो लोग चाह रहे हैं कि इस जगह को छोड़े, वो लोग तो खैर देखिए चाह रहे हैं ताकि उनको हम जो भी ऊपर रह रहे हैं उसका किराया मिले, लेकिन मैं दिल से अब चाह रही हूँ बिना एक रुपये लिए, बिना कुछ किसी दुनिया समाज में बोले हुए, बिना पुलिस को कंप्लेन किए, क्योंकि ये सब जो भी हो रहा है, सही बोलूँ अगर पंडित जी की बात मैं नहीं भी मानती हूँ तो सच बोल रही हूँ, आज खुल के बोल रही हूँ कि सच में जैसी थी मैं उसके अकॉर्डिंग मेरे साथ बहुत गलत हुआ, बहुत ज़्यादा। और देखिए कर्मा लौटता है, ये सब जानता है। तो मैं तो दिन रात पाप है पुण्य है, इसलिए ऐसा सास ससुर से नहीं करो, देवर देवरानी से नहीं करो, आ, मतलब जो भी गुस्सा होता था ज़िंदगी में, आज भी देखिए मैं बीमार हस्बैंड को जो मैं इतना गुस्सा कर रही हूँ, क्यों? क्योंकि मतलब दुनिया का गुस्सा मैं हस्बैंड पे या बेटी पे उतार रही हूँ। मैं पंडित जी से यही बोलती हूँ कि सच में मुझे भी लग रहा है कि कोई नचा रहा है, कि जितना मैं हस्बैंड के भला चाह रही हूँ और हस्बैंड मेरा बात नहीं मानते हैं और प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। और जो हमें प्रॉपर्टी चीज़ मान लेना है, कितने सालों से मैं कह रही हूँ, वो भी नहीं ले रहे हैं, बात नहीं मान रहे हैं। तो सच में मुझे भी लगता है कि सच में कोई किया है, इस जगह से निकलो। लेकिन हस्बैंड नहीं मानते हैं तो मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रही हूँ। और बस ये सबसे मुझे छुटकारा चाहिए कि भगवान जो हालात मेरी भी कर रखे हैं ना, सही बोलूँ, सब कुछ होते हुए भी ना शायद मैं यूज नहीं कर पाऊँगी और ना मेरे हस्बैंड कर पाएंगे, क्योंकि मैं कितना भी समझाती हूँ वो बात मानने को तैयार नहीं है। और अगर सच में काम चल रहा है, सीज़न है, तो देखिए इतना तो बीपी शुगर होना ही नहीं चाहिए, इतना परेशानी तो होना ही नहीं चाहिए। आप पैसा है तो मैं बार बार हस्बैंड से बोल रही हूँ, क्योंकि पंडित जी ने बोला कि किसका फ़ायदा हो रहा है आपके हस्बैंड के साथ काम करके। मैं बोली हमारा तो नहीं हो रहा है, और ख़ासकर मैं तो कह ही रही हूँ, भले ही आप लाखों कमाते, हर बीवी को देखिए पैसे से पहले चाहिए जान, शरीर ना। मैं बार बार बोल रही हूँ, मेरा कोई स्वार्थ नहीं है हस्बैंड को बचाने में। ऐसा भी नहीं है कि भाई एल है, टर्म प्लान लिया हुआ है और मेरे हस्बैंड चले जाएँगे तो हमारा करोड़ों का फ़ायदा होगा, इसलिए चलो इलाज ही नहीं कराओ। ऐसा कुछ भी नहीं है। हस्बैंड अगर चले जाते हैं तो भी मेरा एक रुपये का फ़ायदा नहीं, और अगर हस्बैंड अगर ज़िंदा भी हैं तो भाई उस हिसाब से हमें कोई कमा के नहीं दे रहे हैं कि जिससे कि हम लालच में हस्बैंड को इलाज करवा रहे हैं ताकि हस्बैंड रहेंगे तो लाखों कमा के देंगे। नहीं, हम निस्वार्थ चाह रहे हैं कि भाई मेरे हस्बैंड मेरे बच्चों के पिता रहें, और वो भी भगवान ने मौका दिया है इसलिए, क्योंकि आप सब जानते हैं मृत्यु और जन्म तो देखिए भगवान के हाथ में होते हैं, लेकिन हाँ भगवान अगर मौका दे रहे हैं, भगवान अगर मुझे ज़रिया बनाए हैं तो मैं बस चाह रही हूँ कि वो मैं कामयाबी हासिल करूँ। लेकिन सही बोलूँ, किसी के कारण या हस्बैंड की गलती के कारण कहिए, मुझे नहीं पता, जब मैं कुछ जानती नहीं हूँ अंदर की बात, किसके मन में क्या चल रहा है, कौन साजिश रच रहा है, कौन मेरे पति के पीछे पड़ा हुआ है, या मेरे पति ही जानबूझ के मरना चाह रहे हैं, या सच में कोई मजबूर कर रखा है कि भाई मतलब मेरे मुझे छोड़ के चले जाएं या इस दुनिया को छोड़ के चले जाएं। कुछ तो ऐसा गड़बड़ देखिए हो रहा है। मैं ये सब इसलिए बोल रही हूँ, हो सकता है कि इस यूट्यूब पे आके मैं एक दिन बोलूँगी कि हमारा सब कुछ ख़त्म हो गया। मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, ऐसे कगार पे अब मैं आ गई हूँ कि कभी भी खबर आ जाएगी। और आज जो मैं इतना परेशान हो के वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि मैंने बोला ना, पंडित जी ने भविष्यवाणी किया था कि कोई आपका अपना नहीं है, कोई आपके हस्बैंड की इतनी प्रॉब्लम में साथ नहीं देगा। तो मैं उस पंडित जी को बोली भी कि भाई जब भाई साथ में काम कर रहे हैं तो वो भाई क्यों नहीं साथ देगा, या उनकी फैमिली क्यों नहीं साथ देगा, फिर काम क्यों कर रहे हैं, मुझे बस ये बताइए। और मेरे हस्बैंड ने आखिर ऐसे इंसान को माफ़ क्यों कर दिया? सब जानता है कि भाई धोखेबाज से दूर रहना चाहिए। जब खुले आम मेरे हस्बैंड को पता चल गया, ऐसा नहीं है कि मैं हस्बैंड को कान भरी हूँ, मेरे हस्बैंड को ही भगवान ने डायरेक्ट जानकारी दे दी कि भाई तुम्हारे माँ बाप भाई धोखा दे रहे हैं, जिसका गीत तो कई कई बार मेरे सामने गीत गा रहे हैं कि जब मेरा माँ बाप ही भाई सगा नहीं हुआ तो बीबी क्या होगी, ताना मैं सुन रही हूँ। फिर मुझे ये बताइए, आखिर मेरे हस्बैंड इतने महान भी नहीं हैं, गुस्से वाले भी हैं, जे, जेलियस भी हैं। सही बोलूँ, जब मैं हस्बैंड से ज़्यादा कमा रही थी, या अभी भी मेरे पास अगर हस्बैंड से ज़्यादा पैसा मान लीजिए है, अभी भी मैं काम कर रही हूँ, तो उनको अगर मेरे से अगर जेलियस हो सकता है, जबकि सोचिए मेरा इनकम उनका इनकम है, मेरा प्रॉपर्टी उनका प्रॉपर्टी है, या यानी कि हमारे बच्चों का प्रॉपर्टी है, तो सोचिए जब वो मेरे से जल सकते हैं, तो बस मैं पंडित जी से यही कहना चाह रही हूँ कि देखिए मैं आप लोग पर विश्वास तो नहीं करती, लेकिन हाँ जो प्रेजेंट में हो रहा है तो मैं आश्चर्य कर रही हूँ कि ये कलयुग में जो सच में भाई भाई का नहीं होता है और सच में मेरे हस्बैंड को सबूत गवाह सब मिल चुका है कि उनके साथ धोखा हो रहा है, तो मुझे ये बताइए कि वो इतना महान कैसे बन रहा है, इतना महान कैसे बन रहे हैं और साथ में काम क्यों कर रहे हैं, कैसे किस तरीके से कर रहे हैं, आखिर उनको देखा कैसे जाता है। जब जब मेरी मैंने कितने वीडियो बनाई, मैं परेशान थी, जब मेरा डिलीवरी हुआ उस टाइम जब कोई उनके फैमिली मेम्बर मुझे नहीं संभाला, नहीं देखा, तो मेरे हस्बैंड को एक एक चीज़ पता है। तो आखिर मेरे हस्बैंड इतने महान कैसे हो गए और वो किस तरीके से माफ़ करके बैठे हुए हैं। अगर ये नॉर्मल बिहेवियर है, नॉर्मल तो मेरे हस्बैंड है नहीं, वो तो गुस्से वाले हैं, तो आखिर अपने फैमिली मेम्बर को कैसे माफ़ करके बैठे हैं। तो बोले आपके हस्बैंड का दिमाग अपना है ही नहीं, वो तो मतलब पूरा जो नचा रहा है वो नाच रहा है, और ख़ासकर आपके सास ससुर का भी। सास ससुर भी आ, अपने हिसाब से नहीं चल रहे हैं, जो उनको गुलाम बना के रखा हुआ है उस तरफ वो झुके हुए हैं, उनका कहना मान रहे हैं, मतलब पूरे के पूरे उनके कैद में हैं। सही बोलूँ मैं पंडित जी पे यकीन भी ना करूँ, लेकिन जो प्रेजेंट में हो रहा है, जो प्रेजेंट में दिख रहा है, उस पे पूरा विश्वास कर सकती हूँ कि हाँ, घर में चाहे मेरे हस्बैंड हो, चाहे मेरे सास ससुर हो, और इवन मैं, मतलब मैं कितना भी होशो हवास में बात कर लूँ, मुझे पता है कि मुझे हस्बैंड का साथ देना भी बहुत ज़रूरी है, मुझे अभी गुस्सा नहीं करना है, मुझे अभी बहुत पेशेंस के साथ हैंडल करना है। लेकिन यकीन मानिएगा, सच में मुझे भी कभी-कभी ऐसा लगता है कि मेरे ऊपर कौन आ जाता है, कौन भूत सवार हो जाता है, और जो नहीं बोलना चाहिए वो सब भी मैं बोल जाती हूँ। जैसे कि ये वीडियो मुझे ऐसे ऐसे टाइम पे सोचिए मेरे पास खबर आ जाती है कि मेरे ससुर या मेरे ससुराल वाले, यहाँ तक कि देवरानी भी, मतलब सब के सब चाल चल के मुझे इस घर से अभी भी निकलने के लिए बोल रहे हैं, और अभी भी कह रहे हैं कि भाई किराया लग जाएगा, बारह पंद्रह हज़ार में किराया लगा लूँगा, वो घर से जाती क्यों नहीं है। और ये मैंने वीडियो पहले भी शेयर की कि इस वीडियो आ, मेरे हस्बैंड कई साल से मैं कह रही हूँ, लेकिन वो मुझे प्रॉपर्टी नहीं दिला रहे हैं, देखने नहीं जा रहे हैं, इलाज तक नहीं करा रहे हैं, तो प्रॉपर्टी तो सोचिए दूर की बात है, जान से बढ़ के तो देखिए कुछ नहीं होता है ना। ये सारा सबूत है, ये सारा सबूत मैं कितने महीने से बोल रही हूँ कि कब क्या हो जाएगा कुछ पता नहीं है, लेकिन सच में वो मेरा कहना नहीं मान रहे हैं। और ये ऐसा केस है ना, सही बोलूँ, इसमें पुलिस भी क्या करेगा, पुलिस भी कहेगा कि भाई क्या करेगा, लेकिन मुझे अब कहीं से पता चला कि भाई चाहे आपको बांध के लेके जाना पड़े हस्बैंड को, या महीनों भर एडमिट करना पड़े, या जो भी होगा, चाहे मतलब प्राइवेट में तो देखिए नहीं जाऊंगी, अब एम्स में क्या प्रोसेस है करना तो देखिए मुझे वही है, क्योंकि मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हंड्रेड परसेंट एम्स में लोग बच ही जाते हैं, वहाँ अगर हज़ारों ठीक होते हैं तो दिन में सोचिए सौ दो सौ ख़त्म भी होते हैं। पूरा रोना धोना मैं अपने आँखों से जब जब जाती हूँ देखती हूँ तो हंड्रेड परसेंट गारंटी तो देखिए वहाँ भी नहीं है। लेकिन अगर एक परसेंट मान लीजिए अगर मेरे हस्बैंड की ज़िंदगी वापस भी मिलेगी ना तो सोचिए बस वो एम्स में ही मिलेगी। नहीं तो ऐसा नहीं है कि मैं पैसे बचाने के लिए प्राइवेट में नहीं दिखा रही हूँ। मुझे अभी भी किसी ने बोला मेरे ससुर जी का नाम कि भाई आ, कार्ड बना हुआ है प्राइवेट में दिखा देंगे। ये आँख का जब प्रॉब्लम हुआ था तब भी उन्होंने यही चीज़ बोला था। मतलब जो सारे कितने प्राइवेट डॉक्टर ने मना कर दिया कि भाई मेजर प्रॉब्लम है, चाहे अभी चाहे आँख का जो प्रॉब्लम था कि भाई हम लोग हैंडल नहीं कर पाएंगे। फिर भी देखिए मतलब मेरा तारीफ़ तो छोड़िए कि भाई मेरा बेटा ज़िद्दी है, मेरा बेटा डरपोक है या जो भी, चलिए जादू टोना छोड़िए, कोई भी कमी के कारण अगर मेरे हस्बैंड नहीं जा रहे हैं तो उनको समझाना कि भाई तुम्हारी बीवी लेडीज़ हो कि अकेले कितने सालों से तुमको संभाल रही है, तुम्हारे भाई को इलाज करवाई है, तुम दोनों भाई को सब कुछ ठीक की है, तो आज भी उसके कहना मानो और उसके साथ जाओ और टाइम से इलाज कराओ, काम तो होते रहेगा। ये लाइन बोलने की बजाय वो आज भी कह रहे हैं कि भाई प्राइवेट में इलाज क्यों नहीं कराता या घर क्यों नहीं खाली करता। मतलब ऐसे टाइम पे उनको घर खाली कराना है। और ये सारा मैं बोली ना, मैं रात में जाके मैं देख के आई हूँ और ऐसे अभी टाइम तो है नहीं कि मैं फ़ाइनल करूँ, लेकिन ये सब चीज़ भी मैं हस्बैंड को खुश करने के लिए बोल रही हूँ कि अगर आप परेशान हैं, अगर आपको लगता है कि माँ बाप ने धोखा दिया है, अरे भाई जब धोखा दिया तो वहाँ से निकलो ना, आप अपना ज़िंदगी ख़त्म कर देंगे। मैं बार बार कह रही हूँ ख़त्म हो जाएगी, कोई नहीं बदलने वाले, ना माँ बाप भाई बहन, बहन तो है ही नहीं, भाई की बीवी जो भी है, किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आज मैं खुलेआम कह रही हूँ, अपनी ज़िंदगी बचाइए। ये प्रॉपर्टी सही बोलूँ मुझे नहीं चाहिए, भगवान ने इतना दिया है कि मैं उसमें मैं और बेटी रह लेंगे, काम करके मैं घर चला लूँगी। लेकिन ये भी मैं बस जो मेरे ससुर जी मुझे चैलेंज कर रहे हैं पाँच साल से, या अगर मेरे हस्बैंड को धोखा दे रहे हैं कितना प्रॉपर्टी दे देंगे। मैंने बोला ना, सही बोल रही हूँ, मैं इस घर से एक रुपये लेके नहीं जाऊंगी। अगर मुझे ऊपर वाला का आशीर्वाद है, अगर ऊपर वाला मुझे दे ही सकते हैं, हाँ ये ज़रूर है कि आज भी मुझे मेहनत करना पड़ेगा। ये मत सोचिए कि ये करोड़ों का प्रॉपर्टी है और मैं करोड़ों का एक सेकंड में गिनती कर दूंगी, लोन लूँगी, गोल्ड बेचूंगी, कुछ भी करूँगी, मेहनत करूँगी दिन रात, लेकिन मैं किसी का हिस्सा नहीं लूँगी। उल्टा अगर मेरे हस्बैंड हिस्सा नहीं लेना चाह रहे हैं या किसी ने उनका दिमाग को हरा हुआ है कि भाई माँ बाप से नहीं लड़ना है, भाई से नहीं लड़ना है, जो भी हो, ये सच में बोल रही हूँ, मेरे हस्बैंड की नेचर वैसे था नहीं, मेरे हस्बैंड अगर मुझे पाँच सौ हज़ार भी एक तो देते नहीं हैं और देते थे तो हिसाब लेते थे। और यहाँ सोचिए गाड़ी घर, जो नए नए प्रॉपर्टी लिए हैं, बिहार का प्रॉपर्टी, किसी में हिस्सा लेने को सोचिए वो तैयार नहीं है। तो भाई इतना साधु महात्मा अगर हो गए हैं तो बहुत ही आश्चर्य की बात है। वैसे सही बोलूँ, पंडित जी के अकॉर्डिंग, धर्म के अकॉर्डिंग, भागवत कोई भी के अकॉर्डिंग कह लीजिए तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि मेरे हस्बैंड नहीं लड़ रहे हैं। और हस्बैंड अगर नहीं लड़ रहे हैं तो सही बोलूँ, मैं भी उन लोगों को जाके जीना हराम करके नहीं रखती हूँ। क्योंकि मैं बार बार कहती हूँ, भैया जीना हराम करना बहुत ही आसान है, ज़िंदगी बर्बाद करना बहुत ही आसान है। मैं बोली ना, अगर मैं कलंक लगाना चाहूँ देवरानी को, तो जो जो पंडित जी बोले ना, मैं यूट्यूब पे सोशल मीडिया में आके और लोगों को मैं बहुत कुछ बता सकती हूँ, लेकिन उससे क्या हो जाएगा? अगर मान लीजिए ना मेरे पंडित जी सगे हैं और ना जो दस पंद्रह साल से पहले मेरे जो ससुराल वाले रिलेटिव ने मेरे देवरानी के बारे में या देवरानी के मैके के बारे में जो शिकायत की है बहुत साल पहले, जबकि सोचिए मैं उसको बहन बना के कितने, उसका आत्मा जानता होगा कि मैं उसको कितना बहन बना के रहा, जबकि मुझे पता था कि इनके मैके वाले या इस ये मिल के मान लीजिए इस घर को नचा रहे हैं या गुलाम बना रहे हैं, फिर भी मैं वो सब पे पढ़ी लिखी थी, मैं विश्वास नहीं की। मैं बोली ये सब लगता है मेरी देवरानी से जलते हैं या देवरानी के मैके वाले से जलते हैं, इसलिए इन्होंने मुझे कान भरा है। और मैं कभी भी ये हावी नहीं होने दी, मैंने कभी भी नहीं उसको जताया कि भाई तुम ऐसे मेरे साथ या अपने जेठ जी के साथ चाल चल रही हो। मैंने कभी एहसास ही नहीं होने दिया, वो उसका भगवान जानते हैं। सही बोलूँ मैं तो पंडित जी को बोलती हूँ, पंडित जी मुझे सच में यकीन नहीं हो रहा है, वो तो उल्टा मुझे सुनने में आया या मैं देखती भी हूँ, वो तो अब मंदिर भी जाती है, पूजा पाठ भी करती है, सब कुछ करती है, तो वो लेडीज अब ऐसे क्यों करेगी? तो पंडित जी का यही कहना है कि इंसान जब अति पाप कर लेता है या अति पाप की कमाई उसको हिस्से में मिल जाता है, तो भाई वो चाहता है ना कि भाई भगवान के शरण में जाए ताकि उसके हस्बैंड को कुछ ना हो, सास ससुर को कुछ ना हो, उसके बच्चे को कुछ ना हो, और जो मिला है वो मिला रहे, ताकि भाई मतलब जो भी चीज़ मिलता है वो बहुत ही मुश्किल से मिलता है, तो इसलिए वो बना रहे, इसलिए वो पूजा पाठ करती है। तो इतना आप विश्वास मत कीजिए, अभी भी विश्वास, मैं अभी भी पंडित जी से कहती हूँ कि पंडित जी बोल दीजिए कि आप झूठ बोल रहे हैं, अगर पैसा चाहिए तो मैं ऐसे ही पैसा दे दूँगी। इस टाइम पे मुझे प्लीज़ किसी के प्रति नफ़रत मत करवाइए, मैं वैसे ही टूट चुकी हूँ, मैं वैसे ही बर्बाद हो चुकी हूँ ना मेरे को हस्बैंड के ख़िलाफ़, क्योंकि हस्बैंड के ख़िलाफ़ भी बहुत कुछ पंडित जी बोलते हैं।
देवरानी को लेके, भाई को लेके, माँ बाप को लेके, तो मुझे सही बोलूँ मैं बहुत पेशेंस रखती हूँ, बहुत ज़्यादा, लेकिन कभी कभी मुझे हावी हो जाता है। और सही बोलूँ देवरानी को तो नहीं बोल पाती हूँ, ना देवर को ना सास ससुर को, मुझे मिलते हैं, मेरे अंदर बहुत कुछ आग है, बहुत कुछ। मैं मतलब पूछना चाह रही हूँ कि भाई सब कुछ अगर मैंने छोड़ दिया, कुछ रिश्तेदार मुझे बोलते हैं कि तुम जाके बोलो, चिल्लाओ जितना बोल सकती हो, ताकि तुम्हारा मन में जो इतना भरा हुआ है वो गुब्बारा वो निकले, नहीं तो सही में तुम्हारा ब्रेन हेमरेज होगा, हार्ट अटैक होगा, तुम हस्बैंड को क्या इलाज कराओगी, तुम बर्बाद हो जाओगी, तुम जाके बोलो, तुम क्लियर करो, चाहे पंडित जी की बात हो, चाहे जो प्रेजेंट में हो रहा है। जब हस्बैंड के साथ ऐसा हो रहा है फिर भी अगर वो लोग ऐसा चाल चल रहे हैं तो जाके बोलो। लेकिन अब इतना देखिए ज़रूर विश्वास हो गया, मैं पंडित जी के बातों में आके नहीं बोल रही हूँ, मैं इतनी भी गवार नहीं हूँ, इतनी भी मूर्ख नहीं हूँ कि मुझे अब समझ नहीं आएगा कि सही में कौन अपना है या पराया। क्योंकि आप लोग वीडियो के माध्यम से भी जानते होंगे कि मैं कितने महीनों से मैं रिक्वेस्ट कर रही थी कि भाई हस्बैंड को, अपने घर के बेटे को, भाई को बचा लो, क्योंकि मेरा कहना नहीं मानते, कहना नहीं मानते। लेकिन अगर आज आज मान लीजिए अगर ऑपरेशन हो जाता और जैसे मैंने खाना पीना के लिए बोला कि भाई माँ का हाथ खाना चाहते हैं, वो सब पे ध्यान दो, तो उनकी माँ भी सबसे कहती हैं कि भाई मतलब मैं मेरा नाम लेते हैं कि मेरी बहू ने सिखाया होगा कि आप माँ का हाथ मत खाइए। मतलब सब कुछ सोचिए उल्टा पुल्टा हो गया। जितना ही मैं भला चाह रही थी, अब रिज़ल्ट ये आया कि मेरे पे ही शक किया जा रहा है कि मैं रोक रही हूँ। तो आप समझ सकते हैं कि हस्बैंड मेरा भी बात नहीं मान रहे हैं, हस्बैंड मेरे माँ बाप मतलब अपने अपने माँ बाप के पास भी नहीं जा रहे हैं, बात मान रहे हैं। बस एक इस टाइम पे भी है कि वो भाई के साथ काम कर रहे हैं। तो क्वेश्चन अब सबके दिमाग में यही आ रहा है कि इतना कुछ होने पे भी शरीर में जान नहीं है, सोचिए कि मुर्दा लाश बने हुए हैं, पूरे दिन हैंकी देखेंगे तो आश्चर्य लगेगा, फिजिकली प्रॉब्लम है, ब्लड ही ब्लड सोचिए निकलता रहता है, फिर भी एक बार नहीं कि भाई अब काम छोड़ दो, अब अति हो गया भैया, हमें पाप लगेगा। मैं बोली भी कि अगर मैं अगर देवरानी की जगह पे होती तो मैं अपने हस्बैंड से कहती कि भाई आपके भाई को प्रॉब्लम है, आप उनको काम बोलिए छोड़ने, बोलिए भाई हम साथ में काम नहीं करेंगे, पहले अपना इलाज कराओ, नहीं तो ये जो भी पैसा तुम्हारे मेहनत के हम खाएँगे ले जाएँगे वो हमें नहीं फलेगा। आज मैं सच में कह रही हूँ, मैं इतना दिन से नहीं बोली, लेकिन चाहे मेरे हस्बैंड को मरने पे कोई मजबूर कर दिया या सच में अगर इनके माँ बाप को उंगली पे नचा रहा है। सच में ऐसे बेटे को धोखा दिया जो कभी बीबी को सही में अपना नहीं समझ के माँ बाप को ही हमेशा अपना समझे, आज वो माँ बेटा को एक अलग कर दिया। तो मैं सही बोल रही हूँ, आज अगर मेरे हस्बैंड को कुछ हो जाता है तो मेरा आंसू और मेरी दोनों बेटी का आंसू, इतना सच बोल रही हूँ मैं, इतने दिन से नहीं बोल रही हूँ। अगर कोई गलत कर रहा है मेरे हस्बैंड के साथ, छल कर रहा है, धोखा दे रहा है, दे ही चुका है मान लीजिए, तो वो सच में इस जन्म में तो मान लीजिए बहुत सुख भोग लेगा, अगले जन्म सही बोल रही हूँ सच में बर्बाद होगा, सच में। मतलब आप लोग ये मत सोचिए कि बस ये छोटी मोटी बद्दुआ है कि कुछ नहीं होगा, नहीं। पंडित जी ने यही बोला, आप चिंता नहीं कीजिए, अगर आपके हस्बैंड को कुछ होता भी है तो भाई अच्छा ही जन्म लेंगे, अगर उन्होंने कर्म खराब नहीं किया है। अभी भी अगर वो माँ बाप को इतना धोखा दे रहे हैं, माँ बाप को गलत नहीं बोल रहे हैं, भाई को नहीं बोल रहे हैं, तो आप चिंता नहीं कीजिए, बस प्रार्थना कीजिए, पूजा कीजिए, आयु भी देंगे। और अगर आयु नहीं भी देते हैं तो उनके लिए बस प्रार्थना कीजिए अभी से कि उनका अगला जन्म सही हो। और भगवान से और एक पत्नी के नाते मैं क्या बोलूं, कुछ नहीं बोल सकती, लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा इनके साथ गलत हुआ। मैं यही कहूँगी, मेरे मैके वाले अगर मेरे साथ गलत करते तो मैं सही में छोड़ देती, सही में भले मैं नमक रोटी खाती, लेकिन अपने पति को लेके अलग ज़िंदगी बिताती। लेकिन मेरे हस्बैंड यहाँ क्यों रह रहे हैं, मतलब इतना दिन से तो मैं बस इसलिए थी पति के साथ दे रही थी कि चलो वो नहीं लड़ रहे हैं, उनको अगर अच्छा लग रहा है तो चलो मैं भी बर्दाश्त कर ली। लेकिन एक तरफ इस टाइम पे वो मेरे हस्बैंड किसी के ख़िलाफ़ अभी भी नहीं सुनना चाहते हैं, ना माँ बाप भाई किसी के ख़िलाफ़ नहीं सुनना चाहते हैं। और दूसरे तरफ सोचिए ऐसे टाइम पे भी जो कि कभी भी अब कुछ भी खबर आ सकता है, पहले तो मान लीजिए इलाज के बाद कुछ खबर आता, अब मान लीजिए ऐसा पोजीशन मेरे हस्बैंड ने कर लिया है या करवा दिया गया है कि सोचिए अब घर बैठे भी कभी भी कुछ खबर आ जाएगा। लेकिन अभी भी हमें कह रहे हैं घर खाली करो, तो मैं हस्बैंड से बोल दी कि बस अगर आपके माँ बाप को यही ज़िद है ना कि हम खाली करेंगे तो ठीक है, आप ऐसे टाइम पे भी हम लेंगे प्रॉपर्टी या जो भी है, बस यही मैं प्रार्थना कर रही हूँ। सब कहते कि हाँ अपने हस्बैंड को पकड़ो, मैं कैसे पकड़ूँ मुझे नहीं पता, बस एक ऊपर वाले से उम्मीद है, अब वो जो करेंगे बस मुझे उन्हीं पे भरोसा है, बाकी किसी पर नहीं।